दोस्तों, आज के वीडियो में हम टेस्ट नंबर 24 शुरू करने जा रहे हैं। आप शुरू से अंत तक वीडियो देखने के बाद ही यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो ही इस वीडियो को लाइक करिएगा और अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर करिएगा। तो मैं आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए सीधा इस वीडियो को शुरू करता हूं। आज का पहला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर वन, भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य कब सम्मिलित किए गए? कब किए गए ये आपको बताना है। दोस्तों, प्रत्येक प्रश्न के लिए इस टेस्ट, टेस्ट में आपको पाँच सेकंड का समय दिया जाएगा और उस पाँच सेकंड के भीतर ही प्रत्येक प्रश्न का आप आंसर करते रहें और वीडियो के अंत में जरूर बताएं कि आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 1976 में भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया था 1976 में। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर दो, किलोवाट घंटा मात्रक है, किसका मात्रक है ये आपको बताना है। तो दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ऊर्जा का मात्रक होता है किलोवाट घंटा। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर तीन, कौन सा नदी दक्षिण भारत की गंगा कहलाती है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों और काफी बार एग्जाम में यह प्रश्न पूछा गया है। तो दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, गोदावरी को कहा जाता है दक्षिण भारत की गंगा। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर चार, किसी नेत्र का निकट बिंदु है, कितना है ये आपको बताना है, नेत्र का निकट बिंदु। तो दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 25 सेंटीमीटर। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर फाइव, सामान्य मानव नेत्र का दूर बिंदु होता है, कितना होता है ये आपको बताना है, दूर बिंदु। तो दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अनंत पर होता है। निकटतम बिंदु 25 सेंटीमीटर पे होता है और दूर बिंदु अनंत पे होता है, ये आपको याद रखना है। दोस्तों, आप भी हमारे साथ प्रत्येक प्रश्न का आंसर जरूर करते चलें ताकि आपको ये पता चल सके कि आप कितने तैयारी में हैं और आपको कितना तैयारी करना होगा। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर छः, विद्युत बल्ब का फिलामेंट होता है, किसका बना होता है ये आपको बताना है, विद्युत बल्ब का फिलामेंट। तो दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, टंगस्टन का बना होता है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर सेवन, गांधी जी ने सर्वप्रथम भारत में सत्याग्रह का प्रयोग कहाँ किया?
तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, चंपारण में किया था। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर एट, रोगियों के नाक, कान, गले आदि की जांच के लिए डॉक्टर प्रयोग करते हैं, कौन से दर्पण का प्रयोग करते हैं ये आपको बताना है। तो दोस्तों उस दर्पण का नाम है अवतल दर्पण, यानी ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर नाइन, भारत का कौन सा राज्य शक्कर का कटोरा कहलाता है? तो दोस्तों उस राज्य का नाम है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश को शक्कर का कटोरा कहा जाता है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर दस, हीरा का अपवर्तनांक है कितना है ये आपको बताना है, हीरा का अपवर्तनांक। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 2.42। हीरा का अपवर्तनांक होता है 2.42। दोस्तों आप भी हमारे साथ प्रत्येक प्रश्न का आंसर जरूर करते रहें और वीडियो के अंत में जरूर बताएं कि आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर इलेवन, भारत छोड़ो आंदोलन कांग्रेस ने कब शुरू किया था? तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन कांग्रेस के द्वारा शुरू किया गया था। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर बारह, सोलर कुकर में प्रयोग किए जाते हैं, किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है सोलर कुकर में, ये आपको बताना है। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अवतल दर्पण का प्रयोग सोलर कुकर में किया जाता है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर तेरह, विश्व का सबसे गर्म प्रदेश स्थित है, कहाँ स्थित है ये आपको बताना है, विश्व का सबसे गर्म प्रदेश। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सहारा तुल्य प्रदेश को में विश्व का सबसे गर्म प्रदेश कहा जाता है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर चौदह, प्रति वर्ष भारत का बृहत्तम पशु मेला लगता है, कहाँ लगता है ये आपको बताना है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सोनपुर में। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर पंद्रह, पानी में डाली हुई छड़ी टेढ़ी दिखाई देती है, इसका कारण है, क्या कारण है ये आपको बताना है।
तो दोस्तों ऐसी घटना को कहते हैं अपवर्तन की घटना, यानी ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों आप भी हमारे साथ प्रत्येक प्रश्न का आंसर जरूर करते रहें और वीडियो के अंत में जरूर बताएं कि आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं, ताकि आपको ये अनुभव हो सके कि आप एग्जाम के लिए कितना प्रिपेयर हैं। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर 16, भारत का राष्ट्रीय ध्वज नियम कब लागू कर दिया गया था? तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 2002 में यह लागू किया गया था। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर 17, आंख में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करता है, कौन नियंत्रित करता है ये आपको बताना है। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, परितारिका नियंत्रित करता है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 18, पंचायती राज प्रणाली में महिलाओं के लिए कितनी प्रतिशत सीटें आरक्षित हैं? तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 33% सीटें आरक्षित है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 19, यदि दर्पण में बना प्रतिबिंब हमेशा सीधा आकार में वस्तु के बराबर है तो दर्पण है, कौन सा दर्पण है ये आपको बताना है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, समतल दर्पण है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 20, विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों विश्व जल दिवस जो है यह 22 मार्च को मनाया जाता है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 21, भारत का बोस्टन किसे कहा जाता है? तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अहमदाबाद को भारत का बोस्टन कहा जाता है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 22, नमक सत्याग्रह के दौरान निम्नलिखित में से कौन गांधी जी से जुड़े? तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा option number B, Sarojini Naidu. नमक सत्याग्रह के दौरान गांधी जी के साथ सरोजिनी नायडू जुड़े। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 23, विश्व में तंबाकू का सबसे बड़ा उत्पादक देश है, कौन है ये आपको बताना है। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, चीन। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 24, ग्लोब में कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है?
तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आठ। कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है। वो कौन कौन है उनके नाम आप हो सके तो कमेंट कर सकते हैं। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, भारत में मंत्रिमंडल सामूहिक रूप से जवाबदेह होता है, किसके जवाबदेह होता है ये आपको बताना है। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, लोकसभा के जवाबदेह होता है। तो दोस्तों यहीं पे हमारा यह वीडियो समाप्त होता है। अब आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर करें, और आपके कितने प्रश्न सही हुए हैं ये आप हमें ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएं। तो अब हम मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।